चैनल को subscribe कर लें। Subscribe करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों ये जो आप नुस्खा देख रहे हैं यहाँ वीडियो में, ये इतना रामबाण नुस्खा है कि अगर आपकी किडनी में पथरी की प्रॉब्लम है तो इस नुस्खे से आप अपनी पथरी को बहुत जल्द से जल्द ख़त्म कर सकते हैं। यानी आपकी किडनी की पथरी गल गल के निकल जाएगी इस नुस्खे से। दोस्तों किडनी हमारे शरीर में एक फ़िल्टर का काम करती है। जब शरीर में पानी की कमी हो जाती है तो किडनी पानी की कम मात्रा छानती है। इसकी वजह से शरीर में मौजूद कैल्शियम, यूरिक एसिड जैसे कई अन्य चीज़ें शरीर से बाहर नहीं निकल पाते हैं और वे पथरी का रूप ले लेती हैं। तो मैं आज आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगी जिससे आपकी किडनी की पथरी जड़ से ख़त्म हो जाएगी, आपको ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों इससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना, चैनल पर पहली बार आए चैनल को subscribe कर लेना। अब चलते हैं वीडियो की ओर। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले इस लिक्विड को तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ऑनियन यानी कि प्याज। प्याज पथरी को गलाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, बहुत अच्छा काम करता है। तो चलिए यहाँ पे मैं एक प्याज ले लूँगी और इसका छिलका निकाल दूँगी। ये देखिए इस तरीके से आप इस छिलके, इसका छिलका निकाल दीजिए। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने प्याज का छिलका निकाल दिया है और इसको मैंने क्लीन कर लिया है पानी से। और इसके बाद इस प्याज को हम काट लेंगे, यानी कि छोटे-छोटे से टुकड़े कर लेंगे एक बाउल में। दोस्तों जब शरीर में कोई बीमारी लगती है तो वो अपना संकेत ज़रूर देती है। दोस्तों जब किडनी में स्टोन हो जाता है, पथरी हो जाती है, तो इसके लक्षण आपको स्वयं नज़र आने लगेंगे। किडनी में स्टोन हो जाने की वजह से पेट में हर वक्त दर्द बना रहता है। इसके अलावा बार-बार यूरिन डिस्चार्ज करना, शौचालय दौरान दर्द होना, बहुत ज़्यादा पसीना आना और उल्टी होना इसके खास लक्षण हैं। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने प्याज के टुकड़े कर लिए हैं। अब इसको हम डालेंगे एक पैन में प्याज के टुकड़ों को इस तरीके से, और उसके बाद में इसमें हम डाल देंगे करीबन एक गिलास पानी। तो चलिए मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने ये वाला गिलास लिया है, इतनी नाप का मैंने पानी डाला है इसमें। अब इसके बाद में इसमें हम डालेंगे जीरा। जीरा दोस्तों इसलिए डालेंगे कि जीरा से पेशाब खुल कर के आता है, जिससे कि आपकी जो किडनी की पथरी है उसको निकलने में आसानी होगी।
और साथ ही साथ किडनी की पथरी को ये जीरा पिघलाता भी है।
यानी कि प्याज, जीरा, आगे और चीज़ें मैं बताऊंगी आपको, वीडियो पूरा देखिएगा।
तभी आपको समझ में आएगा। तो इस तरीके से इसको हम खोलने के लिए रख देंगे गैस पर। गैस पर इसको आप पहले तो इसमें एक उबाल आ, आ जाने दें, इसके बाद में गैस का फ्लेम कर दें स्लो, और स्लो फ्लेम पे इसको आप पकाइएगा ताकि प्याज के हमें सारे पोषक तत्व मिल जाएं। जो हमें गुड़ चाहिए वो गुड़ मिल जाए, ताकि आपकी जो पथरी है, पथरी की प्रॉब्लम है वो जड़ से ख़त्म हो जाए जल्दी से जल्दी। तो ये देखिए यहाँ पे अब मैं इसमें डालूंगी मिश्री। मिश्री आपको धागे वाली ही लाना है, या फिर मार्केट में इस टाइप से मिश्री ले लें। ये धागे वाली ही मिश्री है और ये बनी बनाई इस टाइप से मिलती है, बड़ी चीनी के टाइप की। इसमें आपको चीनी यूज नहीं करना है, इसमें मिश्री यूज करना है। तो करीबन इसमें हम दो चम्मच मिश्री ऐड कर देंगे और आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा और पकाएं, बस मिश्री डाल करके मात्र आधा मिनट के लिए पकाएं और इसको उतार लें। ये काढ़ा बन करके तैयार हो चुका है। अब इसके बाद में हम इसको डालेंगे सीधे मिक्सर के जार में। तो मिक्सर के जार में डाल करके इसका हमें बनाना है क्या, पेस्ट, चाहे शरबत बोल लीजिए या फिर पेस्ट। इसको इस तरीके से हमें ग्राइंड ग्राइंड करना है और ग्राइंड करने के बाद में इसको हम गिलास में छान लेंगे छन्नी की मदद से। अभी दोस्तों इसमें और चीज़ें ऐड होनी है, आप वीडियो पूरा देखिएगा। दोस्तों अगर आपको ब्यूटी टिप्स की वीडियो चाहिए तो चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस चैनल को भी subscribe कर लीजिए। उस चैनल का नाम है नम्रता ब्यूटी टिप्स। तो ये देखिए यहाँ पे ये इसको आप थोड़ा सा चम्मच से दबा करके इसका रस निकाल लीजिए और बचा हुआ जो प्याज है इसको आप सब्जी वगैरह में यूज कर लें। तो ये देखिए काढ़ा बन करके तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे लेमन यानी कि नींबू। यहाँ पे करीबन हमें एक नींबू यूज करना है। तो चलिए इसको मैं काट लेती हूँ नींबू को। दोस्तों नींबू में मौजूद साइट्रिक एसिड पथरी को गलाने में मदद करता है, यानी कि तोड़ने में मदद करता है। अगर आप, मैं यहाँ पे एक टिप देना चाहूँगी, अगर आप रोज़ नियम से एक नींबू सुबह और एक नींबू शाम को पानी में डाल करके सुबह शाम खाली पेट पिएं, यानी कि सुबह नाश्ते से पहले खाली पेट और शाम को भी नाश्ते से पहले यानी खाने के पहले एक नींबू अगर आप पी लेते हैं तो दोस्तों आपको कभी भी जीवन में पथरी नहीं बनेगी। क्योंकि अगर थोड़ा बहुत अगर कचरा रह भी गया ना तो ये क्लीन कर देगा। जब दोस्तों कचरा ही नहीं रहेगा तो किडनी में स्टोन बनेगा कहाँ से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक नींबू का जूस यूज कर लिया है और इसको हम कर देंगे मिक्स। दोस्तों इसके आप बीज निकाल दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं थोड़े बहुत बीज, एक आध बीज हैं वो उनको मैं निकाल देती हूँ। ये देखिए। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताती हूँ इसकी सेवन करने की विधि। आप रोज़ सुबह और शाम दोनों टाइम खाली पेट इस काढ़े को पिएंगे, सुबह नाश्ते के पहले, और इसको जब आप पिएंगे तो आप आधे घंटे तक कुछ ना खाएं, यानी तीस मिनट तक कुछ ना खाएं।
और शाम को भी आप नाश्ते से पहले इस काढ़े को पिएं। दोनों टाइम आप इस काढ़े को पिएं तो आप देखेंगे कुछ ही दिनों के प्रयोग से आपके किडनी का स्टोन यानी कि पथरी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसमें जो मैंने प्याज, जीरा, प्याज यूज किया है, जीरा यूज किया है और नींबू यूज किया है और मिश्री यूज की है। दोस्तों जीरा तो हो गया, आपको टॉयलेट खुल करके आएगी, इसलिए किडनी को, किडनी से जो पथरी है वो निकलने में आसानी होगी। और जो प्याज और नींबू है ये आपकी पथरी को गलाएगा, प्याज गलाएगा और नींबू पथरी को तोड़ेगा, तो आपको बड़ा आराम पूर्वक। और जो मिश्री है इससे आपको पीने में आराम रहेगा, इसलिए मिश्री यूज कर ली है। तो दोस्तों इसको आप ज़रूर ट्राई करना, आप देखेंगे कुछ ही दिन के आप लगातार पीते जाइए, 20 से 25 दिन इसको पी लीजिए और फिर आप देखना आपकी किडनी की पथरी निकल जाएगी। आप देखेंगे आपके पेट का दर्द खत्म हो जाएगा। आप, आप इसको पीने के बाद चेक जरूर कराइएगा, यानी कि कहने का मतलब है इसको पीने के बाद आप डॉक्टर, डॉक्टर से चेक कराइएगा। डॉक्टर बोल दें कि हाँ पथरी खत्म हो चुकी है, तब फिर आप इसका सेवन बंद कर दें। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।